ये है हीरो की तरफ से आने वाली glamour 125 बाइक। यहाँ पे आप देख सकते हो 2024 का लेटेस्ट वाला मॉडल है और ये फिर से कंटिन्यू हो चुकी थी। यहाँ पे आप देख सकते हो इसका कलर कॉम्बिनेशन काफ़ी प्यारा है, इसमें काला कलर कॉम्बिनेशन मिल जाता है और ये 2024 का लेटेस्ट वाला मॉडल है। इसके बारे में आपको कंप्लीट डिटेल बताने वाले हैं, क्या प्राइस होने वाला है मार्च क्लोजिंग के बाद और इस बाइक का क्या एवरेज होने वाला है, इसके बारे में आपको कंप्लीट डिटेल बताते हैं। सबसे पहले बता दें ये एक्सटेक वाला मॉडल नहीं है। यहाँ पे आपको साइड में दिखा देते हैं, इसमें आपको एक्सटेक वाला मॉडल देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हो, लेकिन ये नॉर्मल वाला मॉडल है। यहाँ पे आपको एक्सटेक वाला ग्लैमर भी मिल जाता है और ये नॉर्मल वाला। इसके बारे में आपको कंप्लीट डिटेल बताते हैं, आप वीडियो पर बने रहिएगा। सबसे पहले बता दें इसका फ्रंट प्रोफाइल की तरफ आ जाते हैं तो यहाँ पे आप इसका वाइजर देख सकते हो। वाइजर जो है आपको ट्रांसपेरेंट में ब्लैक कलर का वाइजर मिल जाता है, ये भी काफ़ी सही लगता है। बाकी जो यहाँ पे ग्राफिक्स है ना, ये रेड और सिल्वर का कॉम्बिनेशन मिल जाएगा ग्राफिक्स में, ये भी काफ़ी सही लगता है। यहाँ पे आपको सामने की तरफ हीरो की बैजिंग मिल जाती है 3D में, ये काफ़ी सही है। बाकी जो इंडिकेटर्स वगैरह हाइलोजन सेटअप के साथ मिल जाता है। इसमें जो है आपको DRL का सपोर्ट नहीं मिलेगा क्योंकि ये एक्सटेक वाला मॉडल नहीं है। यहाँ पे आपको जो मेन लाइट है टोटल यहाँ पे आपको हाइलोजन सेटअप के साथ मिलती है। यहाँ पे देखें तो आपको नंबर प्लेट के लिए जगह मिल जाती है। बात करें यहाँ नीचे मडगार्ड की ना, तो यहाँ पे आप देख सकते हो मडगार्ड ब्लैक ग्लॉसी लुक का मडगार्ड मिल जाता है, ये भी काफ़ी प्यारा लगता है। यहाँ पे सस्पेंशन की बात करें तो टेलीस्कोपिक वाले सस्पेंशन मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको मिल जाता है रिफ्लेक्टर। बात करें यहाँ पे ब्रेक की ना, तो इसका एक ड्रम वाला वेरिएंट आता है और एक डिस्क वाला। हमारे सामने ड्रम वाला वेरिएंट है, इसमें आपको 130 mm का ड्रम साइज रखा गया है। बाकी इसमें कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है, आप रियर वाला ब्रेक अप्लाई करते हो तो फ्रंट वाला लग जाता है। यहाँ पे इसका एलॉय का डिज़ाइन देख सकते हो, काफ़ी प्यारा एलॉय का डिज़ाइन मिल जाता है। 80/118 टायर साइज मिल जाता है, ट्यूबलेस टायर का सपोर्ट भी मिल जाता है। 125 सीसी का इंजन है, काफ़ी सही है। और यहाँ साइड में देखें तो आपको सिंगल हॉर्न का सपोर्ट मिल जाएगा। यहाँ पे अभी लेग गार्ड वगैरह लगा हुआ नहीं है, बाद में लग जाता है। यहाँ पे आप टैंक काउल वगैरह देख सकते हो, इसमें आपको फाइबर मटेरियल मिल जाता है टैंक काउल में और ये फ्यूल इंजेक्शन के साथ है। FI की बैजिंग भी देख सकते हो। ग्राफिक्स यहाँ से देख लीजिए बाइक का काफ़ी अच्छा है और ये पुरानी वाली बाइक है। और यहाँ पे इसका इंजन देख सकते हो, इंजन जो है 125 सीसी का सिंगल सिलेंडर एयर कूलेड के साथ इंजन मिल जाता है। 5 गियर का सपोर्ट मिल जाएगा, एक गियर आगे बाकी 4 पीछे लगते हैं। बाकी जो इंजन है काफ़ी रगड़ इंजन है, इसमें वाइब्रेशन वगैरह देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि ये 5 गियर के साथ है। यहाँ पे नीचे ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो 170 mm का नीचे ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। बाकी यहाँ पे आप देख लीजिए साइड स्टैंड, साइड स्टैंड जो है आपको कट ऑफ सेंसर वाला साइड स्टैंड मिल जाता है। अगर आपके बाइक का साइड स्टैंड लगा हुआ है तो आपकी बाइक आगे नहीं चलेगी, इंजन स्टार्ट नहीं होगा। और यहाँ से आप इंजन देख सकते हो, काफ़ी अच्छा इंजन है। यहाँ पे पहले फ्यूल टी वगैरह आता था, अब कुछ नहीं आता, फ्यूल इंजेक्शन के साथ है। इसके मीटर की तरफ आ जाते हैं तो यहाँ पे दिखा दे, अभी इसमें बैटरी लगा हुआ नहीं है, बाकी यहाँ पे आप मीटर देख लीजिए, फुल्ली आपको डिजिटल मीटर का सपोर्ट इसमें मिल जाता है। इस मीटर में आपको सारे नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा, लेकिन जो एक्सटेक वाला मॉडल आता है उसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ आता है। ये जो glamour है ये नॉर्मल वाला है, इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी नहीं मिलेगा। बाकी यहाँ पे आपको साइड में बटन मिल जाती है, आप ट्रिप वगैरह एडजस्ट कर सकते हो। इसमें जो है USB mobile charging port भी मिल जाता है। यहाँ अंदर की तरफ देख सकते हो, यहाँ पे आप देख सकते हो USB mobile charging port मिल जाता है, आप मोबाइल वगैरह आराम से इसमें चार्ज कर सकते हैं। और यहाँ जो हैंडल बार है ना, यहाँ पे आप देख सकते हो स्टील का हैंडल बार मिल जाता है और ये ब्लैक मैट कलर का मिलता है, काफ़ी सही है। बटन्स वगैरह देख लीजिए, ऊपर की तरफ आपको passing light, high beam, low beam, indicator और हॉर्न के लिए बटन मिल जाती है। क्लच जो है काफ़ी स्मूथली काम करता है, काफ़ी सही क्लच इसमें मिलने वाला है। बाकी यहाँ पे देखें तो i3S की यहाँ पे आपको बटन मिल जाती है, नीचे की तरफ आपको सेल्फ बटन मिल जाती है। यहाँ पे देखें जो फ्यूल टैंक है 10 लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिलेगा, साथ में E20 petrol का यहाँ पे अपडेट भी मिल जाता है। फ्यूल इंजेक्शन के साथ है, 2 से 3 लीटर आपको पेट्रोल इसमें मेंटेनेंस करना पड़ेगा। यहाँ पे देखें तो आपको glamour का यहाँ पे 3D में लोगो मिल जाता है, काफ़ी सही लगता है। यहाँ पे इसका ग्राफिक्स देख सकते हो, जो साइड पैनल्स वगैरह है टोटल फाइबर मटेरियल में साइड पैनल मिल जाता है। यहाँ से बाइक का कलर देख सकते हो, कलर जो है आपको ब्लैक प्लस रेड का कॉम्बिनेशन मिल जाएगा। बाकी यहाँ पे आपको क्रोम पार्ट लगाया हुआ मिल जाता है। अंदर की तरफ आपको ग्रिल इसमें नहीं आती, पहले जो था glamour उसमें ग्रिल मिल जाती थी। और यहाँ पे जो ग्राफिक्स है काफ़ी प्यारे ग्राफिक्स मिल जाते हैं। बात करें यहाँ नीचे चैन कवर की ना, तो चैन कवर जो है प्लास्टिक का मिल जाता है। यहाँ पे आपको फुटरेस्ट मिल जाता है। और यहाँ पे देखिए जो सस्पेंशन है काफ़ी अच्छा सस्पेंशन मिल जाता है और ये एडजस्टेबल वाला है। बाकी लेडीज फुटरेस्ट वगैरह यहाँ पे आपको लगा हुआ मिल जाएगा, ये भी काफ़ी सही लगता है। सीट खोलने के लिए यहाँ पे आपको एडजस्टमेंट मिल जाता है, की के थ्रू आप सीट वगैरह खोल सकते हो। बाकी जो सीट है ना यहाँ पे आप देख लीजिए काफ़ी अच्छी इसमें सीट मिल जाती है, आप 3 लोग आराम से राइड कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ पे देखिए जो ग्रैब रेल है प्योर रेड कलर का यहाँ पे आपको ग्रैब रेल मिल जाता है और ये ग्लॉसी लुक के साथ आता है। और यहाँ रियर व्यू की तरफ आ जाते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो टेल लाइट है टोटल हाइलोजन सेटअप के साथ टेल लाइट मिल जाती है। यहाँ पे जो टर्न इंडिकेटर वगैरह ये भी हाइलोजन सेटअप के साथ है। बाकी जो ये इंडिकेटर है ये फ्लेक्सिबल वाले नहीं है। यहाँ पे आपको सिंगल रिफ्लेक्टर मिल जाता है, नंबर प्लेट की जगह मिल जाता है। बाकी यहाँ से आप बाइक का रियर व्यू देख सकते हो, काफ़ी सही लगता है। यहाँ आ जाते हैं इसके टायर साइज की बात भी कर लेते हैं। यहाँ पे इसका टायर देख सकते हो, टायर जो है काफ़ी मोटा टायर मिल जाता है, 180/18 का इसका टायर साइज मिल जाता है। बाकी जो ब्रेक है 130 mm का ड्रम साइज रखा गया है, ये काफ़ी सही है। ट्यूबलेस टायर का सपोर्ट मिल जाता है। एलॉय का जो डिजाइन है काफ़ी सही लगता है। यहाँ पे आपको रेड कलर का सस्पेंशन मिल जाएगा। और यहाँ साइलेंसर मफलर की बात करें ना तो यहाँ पे आप साइलेंसर मफलर देख सकते हो, ब्लैक कलर का साइलेंसर मफलर मिल जाता है और ये मेटल बॉडी में काफ़ी प्यारा लगता है। यहाँ पे देखें तो इसका ग्राफिक्स वगैरह सेम मिल जाते हैं, काफ़ी प्यारे लगते हैं। और ये रेड प्लस ब्लैक का कॉम्बिनेशन मिल जाता है। यहाँ पे देखें जो इंजन है किक प्लस सेल्फ दोनों के साथ स्टार्ट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आती है।
ऑक्सीजन सेंसर मिल जाता है इस बाइक में, आराम से ठंड वगैरह में कोई दिक्कत नहीं होगी, स्टार्टिंग प्रॉब्लम इसमें नहीं आती है। बाकी जो यहाँ पे आप देख सकते हो सिंगल प्लग का सपोर्ट भी मिल जाता है। यहाँ पे ब्रेक पैड की बात करें तो कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है। आप रियर वाला ब्रेक अप्लाई करते हो तो फ्रंट वाला भी लग जाता है। बाकी इस बाइक को यहाँ से आप देख लीजिए, इसका जो वेट है ना टोटल 122 किलोग्राम टोटल वेट इस बाइक का चला जाता है। काफ़ी सही इसमें वेट मिल जाता है। और यहाँ पे अभी लेग गार्ड वगैरह लगा हुआ नहीं है, बाद में लेग गार्ड वगैरह लग जाएगा। बाकी इस बाइक में आपको सिंगल हॉर्न का सपोर्ट मिलेगा, अंदर की तरफ दिखा देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो सिंगल हॉर्न का सपोर्ट। बाकी जो टैंक काउल वगैरह है फाइबर मटेरियल में मिल जाता है। फ्यूल इंजेक्शन के साथ है, 2 से 3 लीटर फ्यूल मेंटेनेंस करना पड़ेगा। बाइक यहाँ से देख लीजिए, बाइक का जो कलर कॉम्बिनेशन है मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। इस बाइक के माइलेज की बात कर लेना तो ये 125 सीसी का इंजन मिल जाता है, साथ में फ्यूल इंजेक्शन के साथ है, E20 petrol का अपडेट भी मिल जाता है। तो आराम से ये जो बाइक है 55 प्लस का माइलेज देने वाली है, कोई दिक्कत नहीं आएगी इस बाइक में। और इस बाइक के एक्स शोरूम प्राइस की बात कर लेना तो 82,600 रुपये इसका एक्स शोरूम प्राइस चला जाता है। ऑन रोड प्राइस की बात करें ना तो 1,13,050 रुपये इसका ऑन रोड प्राइस जाने वाला है। इसका प्राइस इसलिए थोड़ा सा कम है क्योंकि ये डिस्क के साथ नहीं है, ये नॉन डिस्क के साथ है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये ड्रम वाला वेरिएंट है। अगर आप डिस्क की तरफ जाओगे तो थोड़ा सा प्राइस हाई हो जाएगा, 5,000 का डिफरेंस देखने को मिल जाता है डिस्क वाले वेरिएंट में। काफ़ी अच्छी बाइक थी और ये फिर से रिलॉन्च हो चुकी थी। इसके बारे में आपको कंप्लीट डिटेल बता दी है, अब आप कमेंट्स करिए और बताइए, इसके बारे में आपको कंप्लीट डिटेल बता दी जाएगी।